दोस्तों, स्वागत है ऑल Exam Guide Guru पर। दोस्तों, आप सभी को पता है ssc gd के एग्जाम शुरू हो रहे हैं और ssc gd में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूं। ये 30 प्रश्न याद कर लीजिए, 100% इनमें से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ये 30 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने ये 30 के 30 याद कर लिए तो इसमें से 100% 30 के 30 एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे और आपके नंबर सेफ हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आज जो 12 बजे से Unacademy पर लाइव क्लास लेने वाला हूं, उस क्लास की लिंक दे दी है मैंने। ssc gd की प्रिपरेशन करने वाले जो भी स्टूडेंट हैं, आप मुझसे Unacademy पर लाइव पढ़ सकते हैं फ्री में। 12 बजे से क्लास है, 12 बजे वाली क्लास की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। लिंक पर क्लिक करके क्लास को एनरोल कर लीजिए और आप आ जाइए मुझसे पढ़ने के लिए। करेक्ट 12 बजे से 1 घंटे की क्लास रहेगी। अपने दोस्तों को भी ये जानकारी शेयर कर दीजिएगा। क्लास फ्री है तो ज़रूर आइएगा। अगर आपके मोबाइल में Unacademy एप्लीकेशन नहीं है और आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन आसानी से अवेलेबल है। डाउनलोड करने के बाद में मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर्ड करिए, ओटीपी आएगा। एप्लीकेशन जब चालू हो जाएगी तो मुझसे फ्री पढ़ने के लिए आपको एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करना है माय गोल्स मैनेज एग्जाम में जाकर। जैसे ही आप एग्जाम सेलेक्ट करेंगे, आपसे वहां पर फ्री एनरोल कोड मांगा जाएगा। Unacademy पर आपको कोड क्या डालना है, AEGG। ये 4 अक्षर का कोड जैसे ही आप एंटर करेंगे, Unacademy की एप्लीकेशन अनलॉक हो जाएगी और आप मुझसे रोज फ्री Unacademy पर एसएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो चलिए मैं आपका वेट कर रहा हूं, 12 बजे करेक्ट क्लास में जरूर जुड़ जाइएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर 1 आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, स्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? स्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? तो जमींदारों के साथ में स्थायी बंदोबस्त किया गया। रामोसी आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो रामोसी आंदोलन के प्रमुख नेता जो है, राइट आंसर चित्तर सिंह, नरहरि सिंह, नरहरि पारेख और उमाजी, ये सभी ऑल ऑफ एबव प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राममोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था का नाम क्या था? तो राजा राममोहन राय जी के द्वारा स्थापित पहली संस्था का नाम जो है वो आत्मीय सभा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंदी जीवन पुस्तक का लेखक कौन था? राइट आंसर क्या है? तो बंदी जीवन पुस्तक जो है ये लिखी है किसने? सचिंद्र नाथ सान्याल जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो भूमि प्रबंधन अधिनियम जो है 1856 में पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहां पर स्थित है? तो महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि जो है ग्वालियर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह के विद्रोह से कौन संबंधित नहीं था? राइट आंसर क्या है? तो अठारह के विद्रोह से संबंधित नहीं थे उधम सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय पंचायत दिवस मनाया जाता है कब? तो भारत में राष्ट्रीय पंचायत दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है।
पंचायतों द्वारा कौन सा कर वसूला जाता है? राइट आंसर क्या है? तो पंचायतों के द्वारा स्थानीय मेलों पर लगने वाला कर वसूला जाता है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त पदावधि क्या होती है? तो मुक्त मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि जो होती है वो होती है छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, आयु जो भी पहले हो। किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चुनाव आयोग से चुनाव की अधिसूचना जारी करना, चुनाव की अधिसूचना जारी करना चुनाव आयोग से यह संबंध नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा नेशनल वोटर्स डे है? तो नेशनल वोटर्स डे इनमें से 25 जनवरी को मनाया जाता है हर साल। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विदेशी व्यापार से संबंधित संस्था जो है नाना देशी संस्था थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर राज्य के संस्थापक कौन थे? विजयनगर राज्य के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक माने जाते हैं। जोधपुर शहर की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो जोधपुर शहर की स्थापना जो है राव जोधा जी ने की थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युगांतर पार्टी का नेतृत्व तो किसने किया था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो युगांतर पार्टी का नेतृत्व जो है ये किया था जतीन्द्र नाथ मुखर्जी ने। सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कार्बन चक्र का कंप्लीट करना है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चांद की तरह प्रवस्थाएं दिखाने वाला ग्रह कौन सा है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो चांद की तरह प्रवस्थाएं दिखाने वाला ग्रह शुक्र ग्रह है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक ग्लोब पर वृहत वृत्त नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बतलाइए। तो ग्लोब पर बृहत वृत्त नहीं है, यह है 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है। मिश्र धातुओं और सिलिकेटों से बनी धरती पर, मिश्र धातुओं और सिलिकेटों से बनी धरती की परत क्या कहलाती है? तो मिश्र धातु और सिलिकेट से बनी धरती की परत जो है सियाल कहलाती है। राइट आंसर हो जाएगा। रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति किस चट्टान से होती है? तो रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति जो है आग्नेय और तलछटी दोनों प्रकार की चट्टानों से होती है। कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विश्व में सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत श्रृंखला है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा पठार है? सही उत्तर क्या हो जाएगा?
तो इनमें से सबसे बड़ा पठार जो है कोलोराडो का पठार है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महान विभाजक श्रेणी किस महाद्वीप में स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो महान विभाजक श्रेणी जो है ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, कौन सा दर्रा लहासा को लद्दाख से जोड़ता है? तो लहासा से लद्दाख को जोड़ने वाला दर्रा इनमें से है लनक ला दर्रा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बादल किस मंडल में अवतरित होते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बादल किस मंडल में अवतरित होते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बादल जो है क्षोभ मंडल में अवतरित होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है, कारण क्या है बतलाइए। साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है, क्या कारण है? तो साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है विकिरण के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर निर्णय कौन देता है? सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर निर्णय कौन देता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर निर्णय निर्वाचन आयोग देता है। पांचवी पंचवर्षीय योजना का अभिगम पत्र किसने तैयार किया था? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का अभिगम पत्र जो है ये तैयार किया था डीपी धर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में गरीबी को परिभाषित किया जाता है किस प्रकार से? तो भारत में गरीबी को जो है किस प्रकार से परिभाषित परिभाषित करते हैं? तो राइट आंसर लोगों के जीवन स्तर से प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। और कैलोरी प्राप्त से स्वास्थ्य की प्रॉब्लम जो होती है उसको भी, और कैलोरी प्राप्त भी आपका हो सकता है, लोगों के जीवन स्तर को भी हो सकता है। ये कैलोरी प्राप्त का जो ऑप्शन आप यहाँ पर टिक लगा हुआ देख रहे हैं ये भूख से संबंधित है, खाने से संबंधित है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी बेरोजगारी विकसित देशों में पाई जाती है? तो विकसित देशों में जो है चक्रीय बेरोजगारी पाई जाती है। तो ये आपका प्रैक्टिस सेट पेपर था। क्या स्टेटस रहा आपका, कितने नंबर आपने सही किए जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करके अपने ग्रुप में अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें और Unacademy पर मुझसे पढ़ने के लिए जरूर जुड़ जाएं बारह बजे। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। आपका दिन शुभ हो।